सबको राम राम, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम रवि। आज करते हम फरवरी महीने की करंट अफेयर दूसरा पार्ट। आप सबको पता है हम करंट अफेयर में हरियाणा करंट अफेयर और सेंटर के करंट अफेयर एक साथ कर रहे हैं। ये हमारा फरवरी महीने का दूसरा पार्ट है। तो चलिए करते हैं शुरू करंट अफेयर। देखो पहला ही क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने उत्तराखंड सरादी में मुख्यमंत्री राहत कोष से कितनी राशि देने की घोषणा की है? आप सबको पता है उत्तराखंड राज्य में ग्लेशियर के टूट जाने के कारण वहां बहुत बड़ा हादसा हुआ है, वहां बहुत बड़ा हादसा हुआ है। तो हम उत्तराखंड के बारे में छोटी मोटी बातें पढ़ लेते हैं। उत्तराखंड के बारे में देखो, उत्तराखंड आप सबको पता है उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं। उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं, देहरादून, देहरादून और गैरसैंण, और गैरसैंण। उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं, गैरसैंण और देहरादून। आप सबको पता है। हम उत्तर, आपको पता है हम उत्तराखंड को फूलों की घाटी कहते हैं। फूलों की घाटी किसको कहते हैं? उत्तराखंड को। उत्तराखंड को आप कहोगे सर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? मुख्यमंत्री कौन है? वो है त्रिवेंद्र सिंह रावत। वो है त्रिवेंद्र, त्रिवेंद्र सिंह रावत। और राज्यपाल कौन है सर? राज्यपाल उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है सर? वो है बेबी रानी मौर्य। बेबी रानी मौर्य है सर। देखो आप सबको पता है, आप बहुत तेज हो, आप बहुत तेज हो। अगर आपसे एग्जामिनर ये पूछ ले राजा जी, राजा जी नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? राजा जी नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड के अंदर है, उत्तराखंड के अंदर है। अगर आपसे एग्जामिनर ये पूछ ले कि जिम कॉर्बेट कहाँ पर है? जिम कॉर्बेट, देखो मैंने कलर भी चेंज कर लिया। जिम कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट कहाँ पर है सर? ये भी है उत्तराखंड के अंदर, ये भी है उत्तराखंड के अंदर। अगर आपसे पूछ ले कि उत्तरा उत्तराखंड के अंदर है, अगर आपसे पूछ ले कि जिम कॉर्बेट का प्राचीन नाम क्या था? रामगंगा, रामगंगा जिम कॉर्बेट का प्राचीन नाम था। और सर स्थापना कब हुई थी जिम कॉर्बेट की? 1936 में। 1936 में जिम कॉर्बेट की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन क्या हमारा? देखो अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर ये रहा। हाल ही में हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी ने प्रसिद्ध US engineering and technology B I M foam academy पर एमओयू पर साइन किया है? प्रश्न ये है, की साइन किया किस पर? इसका आंसर है J C Bose university, option D है J C Bose university. J C Bose university को हम Y M C A university भी कहते हैं। देखो इसमें क्या है, जितने भी स्टूडेंट हैं उनको टेक्नोलॉजी से जुड़ने के लिए, या ऐसे कह सकते हैं जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होती है उससे कनेक्ट करने के लिए एक एम ओ यू पर साइन हुआ है। मतलब भवन निर्माण के लिए जो इंजीनियरिंग होती है, भवन निर्माण के लिए जो इंजीनियरिंग होती है उसके लिए भी एम ओ यू पर साइन हुए हैं। आप सबको पता है जेसी बोस यूनिवर्सिटी को हम वाई एम सी ए कहते हैं, Y M C A B university कहते हैं, Y M C A university भी कहते हैं। आपको हो गया सर वाई एम सी ए की फुल फॉर्म क्या होती है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है वाई एम सी ए में सी का मतलब क्या है। इसकी फुल फॉर्म होती है young man, young man's, young man's Christian, Christians association, association. देखो स्पेलिंग ये है एसोसिएशन, एसोसिएशन है, ऊपरली गलत है ये, यंग मैंस क्रिश्चियन एसोसिएशन है। सर इसकी स्थापना कब हुई थी? आपने स्थापना नहीं बताई। स्थापना है उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। सर ये कहाँ पर है वाई एम सी ए? फरीदाबाद के अंदर। ये है फरीदाबाद के अंदर है Y M C A, Y M C A Faridabad के अंदर है। सर वाई एम सी ए के वी सी कौन है, वाइस चांसलर कौन है? वो दिनेश कुमार, वो है दिनेश कुमार, दिनेश कुमार साहब, दिनेश कुमार। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है देखो, अगला क्वेश्चन ये है, हाल ही में साक्षी सेल हरियाणा द्वारा घर से पढ़ाओ अभियान के लिए किस चैंपियन सेंटर के रूप में चुना गया है? क्वेश्चन ये है, हाल ही में साक्षी सेल हरियाणा द्वारा घर से पढ़ाओ अभियान के लिए किस चैंपियन सेंटर के रूप में चुना गया है? यह सेंटर है, किसको चुना गया है? प्रियंका को। सर ये साक्षी सेल होता क्या है? साक्षी सेल होता क्या है? देखो साक्षी सेल का मतलब हरियाणा में एक प्राइवेट संस्था है, मतलब एक फॉर्म, एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसके द्वारा घर से पढ़ाओ अभियान की शुरुआत की है। किसने किया सर? प्रियंका ने। सर प्रियंका कहाँ की है? प्रियंका ने की है। सर ये प्रियंका कहाँ की है? प्रियंका तो झज्जर की लगती है सर, झज्जर की है। हाँ प्रियंका झज्जर की है। सर झज्जर को तो हम शहीदों का शहर भी तो कहते हैं, हम झज्जर को शहीदों का शहर भी तो कहते हैं। हाँ आप बहुत तेज हो, आप सबको पता, आप आपको सब पता है। झज्जर को हम शहीदों का शहर कहते हैं। सर झज्जर में एक ना पुरातत्व संग्रहालय भी है, पुरातत्व संग्रहालय भी है, पुरातत्व संग्रहालय भी है। सर इसकी स्थापना ना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी, ये झज्जर में है। सर आपको पता है क्या प्राचीन सिक्कों व बर्तनों का संग्रहालय भी झज्जर में है सर। प्राचीन सिक्कों, प्राचीन सिक्कों, प्राचीन सिक्कों और और बर्तन का संग्रहालय, बर्तनों का संग्रहालय, संग्रहालय भी तो सर झज्जर के अंदर है, झज्जर के अंदर है। देखो प्राचीन सिक्कों और बर्तनों का संग्रहालय भी झज्जर के अंदर है। पुरातत्व संग्रहालय भी झज्जर के अंदर है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। और झज्जर को हम शहीदों का शहर भी कहते हैं और प्रियंका भी झज्जर की है। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन ये है, देखो हरियाणा शिक्षा विभाग ने किस कक्षा के किस कक्षा के विद्यार्थियों को तीन महीने में तीन बार परीक्षा लेने का निर्णय लिया है? वो लिया है तीसरी से आठवीं, तीसरी से आठवीं। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए चिक चिक के कह रहा कि मैं हूं, मैं हूं। तीसरी से आठवीं कक्षा के, तीसरी से आठवीं कक्षा के विद्यार्थियों की तीन महीने में तीन बार परीक्षा लेने का निर्णय लिया है। ये परीक्षा ऑफलाइन भी हो सकती है और ऑनलाइन भी हो सकती है। अगर ऑनलाइन होगी तो अवसर एप्लीकेशन पर होगी। कहा गया है कि ऑनलाइन परीक्षा होगी, होगी तो अवसर एप्लीकेशन पर होगी, अवसर ऐप पर होगी। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, हरियाणा में ओलंपिक खेलने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए एडवांस, एडवांस तैयारी के लिए देने का फैसला लिया है? हरियाणा में ओलंपिक खेलने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए एडवांस देने के, देने का निर्णय लिया है? एडवांस देने का निर्णय मतलब क्या है कि जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, कर रहे हैं उनको आर्थिक सहायता देना कि वो अपनी बेहतर से बेहतर ढंग से तैयारी कर सके और ओलंपिक में गोल्ड मेडल ला सके। इसलिए कितने रुपए देने का निर्णय लिया है? Option A पाँच लाख, ऑप्शन ए पाँच लाख रुपए सर किसको दिए जाएंगे? जो ओलंपिक खेलने के लिए क्वालिफाई करने वाले हैं, जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं, कमजोर हैं, खिलाड़ियों की खुराक के लिए, प्रशिक्षण के लिए वह उनकी क्षमता निर्माण हेतु पाँच लाख, पाँच लाख रुपए की राशि हरियाणा सरकार द्वारा दी जाएगी। अगला क्वेश्चन क्या है सर? देखो हरियाणा में कहाँ के ऑटो रिक्शा व टैक्सी चालकों को मोटर वाहन पर कर से छूट देने का फैसला लिया है? वो दिया गया है दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मतलब सभी को, उपरोक्त सभी। इसमें क्या है सर? देखो अब दिल्ली से, अब दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के ऑटो रिक्शा व टैक्सी चालकों को मोटर वाहन कर से छूट मिलेगी। पहले सीमा शुल्क लगता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। जो भी जिले एनसीआर के अंतर्गत आते हैं, अंतर्गत आते हैं उन पर टैक्स नहीं लगेगा। दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के जो भी जिले एनसीआर के अंतर्गत आते हैं, मतलब दिल्ली के आसपास आते हैं, उन पर टैक्स नहीं लगेगा, उन पर टैक्स नहीं लगेगा। पहले टैक्स लगता था, सीमा शुल्क पहले लगता था, अब नहीं लगेगा। अगला क्वेश्चन क्या है सर? देखो हरियाणा में उपद्रवियों से किस से होने वाले नुकसान की भरपाई करने का कानून बनाने का फैसला लिया है? प्रश्न ये है कि हरियाणा में उपद्रवियों से किस में होने वाले नुकसान की भरपाई करने का कानून बनाने का फैसला लिया है? इसका आंसर है उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। ऑप्शन डी चिक चिक के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं। आंदोलन, दंगे और हड़तालें में जो भी उपद्रवी उपद्रवी नुकसान करेंगे उसकी भरपाई वो स्वयं करेंगे। देखो इसमें क्या है, हरियाणा में जितने भी आंदोलन, दंगे, हड़तालें होती है उनके कारण बहुत नुकसान होता है, आप सबको पता है। अगर जो भी सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाएगा, वो जो भी पहुंचाएगा उनसे ही सरकार पैसा वसूलेगी, आप सबको पता है। हरियाणा में जाट आरक्षण आंदोलन के समय आप सबको पता है, हरियाणा में जाट आरक्षण जाट आरक्षण आंदोलन के दौरान जमकर हिंसा हुई थी, जिसमें करीब बीस हजार करोड़ रुपए की संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया था। और आप सबको पता है कि पंचकुला में डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख राम रहीम की गिरफ्तारी और सजा के बाद हिंसा हुई थी, उसमें भी अरबों की संपत्ति को नुकसान पहुंचाया गया था। इसी को मद्देनजर रखते हुए हरियाणा के गृह मंत्री ने अनिल विज ने इस कानून को पर कानून को प्रस्ताव पारित करने के लिए यह फैसला लिया है। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है कि हाल ही में किसने हरियाणा में धर्मांतरण विरोधी कानून लागू करने की घोषणा की है? कानून की घोषणा की है, बताओ भाई। वो की है अनिल विज ने। सर अनिल विज तो गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री है, आप ठीक कह रहे हो। हरियाणा के गृह मंत्री और स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज है, इन्होंने ही घोषणा करी है। ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है। देखो सर ये कानून क्या है, धर्मांतरण विरोधी कानून क्या है? देखो किसी भी व्यक्ति द्वारा किसी दबाव से, किसी लालच में साज किस देखो किसी भी व्यक्ति द्वारा किसी दबाव से, किसी लालच में शादी का झांसा देखकर या किसी अनैतिक ढंग से धर्म का परिवर्तन करवाने का प्रयास करता है, उन दोषियों पर उन दोषियों पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस कानून को लागू करवाने के लिए आदेश दिए हैं हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में हरियाणा के किस शहर में, हाल ही में हरियाणा के किस जिले में निर्मल ताऊ के नाम से मुहिम शुरू की गई है? मुहिम शुरू की गई है वो की अंबाला से, वो की गई अंबाला से। ये मुहिम क्या है सर? देखो निर्मल ताऊ के नाम से मुहिम की शुरुआत की है। इस मुहिम में निर्मल ताऊ का रोल कौन निभाएंगे? बावन वर्षीय बस चालक राम प्रकाश। इस मुहिम में निर्मल ताऊ का रोल बावन वर्षीय बस चालक राम प्रकाश निवासी राम प्रकाश निवासी है शाहबाद के। ये उन्नीस सौ अठानवे बैच के ड्राइवर है राम प्रकाश, जो कुर्ता पजामा डालकर सिर पर पगड़ी बांधकर हाथ में लठ लेकर बस स्टैंड पर जाएंगे और अपने लठ के ऊपर लगे निर्मल ताऊ बोर्ड के माध्यम से यात्रियों को जागरूक करेंगे। सर क्या जागरूक करेंगे? यात्रियों को सफाई का महत्व समझाएंगे, गंदगी ना फैलाए आदि बातों से यात्रियों को जागरूक करेंगे। सर अंबाला, अंबाला में ना, अंबाला में महात्मा गांधी भी आए थे। सर एक बार गा-, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी अंबाला में आए थे। सर वो कब आए थे? वो आए थे आठ मार्च, आठ मार्च उन्नीस सौ इक्कीस को, उन्नीस सौ इक्कीस को। और सर न-, नाथूराम गोडसे को अंबाला जेल में फांसी दी गई थी। कब दी गई थी? सर नाथूराम गोडसे को, नाथूराम गोडसे को, गोडसे को अंबाला जेल में फांसी दी गई थी। सर कब दी गई थी? पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को फांसी दी गई थी, उन्नीस सौ उनचास को फांसी दी गई थी। और आप सबको पता है अंबाला से स्वतंत्रता सेनानी कौन रहे? अंबाला से स्वतंत्रता सेनानी कौन रहे? सर वो तो लाला दुनीचंद रहे, लाला दुनी चंद रहे, ये दुनी चंद है, दुनी चंद रहे। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि महात्मा गांधी अंबाला कब आए? आठ मार्च उन्नीस सौ इक्कीस को आए। नथुराम गोडसे को अंबाला जेल में फांसी कब दी गई? पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को दी गई। अंबाला से स्वतंत्रता सेनानी कौन रहे? लाला दुनीचंद रहे। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ सर। मिस ग्रैंड इंडिया दो हज़ार बीस मनिका सेकंद हरियाणा में कहाँ की रहने वाली है? कहाँ की रहने वाली है? ये रहने वाली है पंचकुला की, option C, option C Panchkula. देखो पंचकुला की रहने वाली Manika Sekand Miss Grand India दो हज़ार बीस बनी है, मिस ग्रैंड दो हज़ार बीस बनी है। ठीक है सर, पंचकुला के बारे में छोटी मोटी बताओ, छोटी मोटी बातें बताओ सर। देखो पंचकुला की स्थापना कब हुई थी? पंचकुला, पंचकुला की स्थापना कब हुई थी सर? पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में पंचकुला की स्थापना हुई थी। सर शहर चंडीगढ़ की सोलर सिटी पंचकुला को कहते हैं। शहर चंडीगढ़ की, चंडीगढ़ की सोलर सिटी पंचकुला को कहते हैं, सोलर सिटी पंचकुला को कहते हैं सर। सर यहाँ पर एक मंदिर भी है, भीमा देवी का मंदिर, भीम, भीमा देवी का मंदिर का, का मंदिर भी पंचकुला के अंदर है, भीमा देवी का मंदिर भी पंचकुला के अंदर है सर। और सर यहाँ पर ना H M T, H M T उद्योग भी है, एच एम टी उद्योग भी है सर पंचकुला के अंदर, पंचकुला के अंदर एक उद्योग भी है एच एम टी। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है सर ये बताओ, अगला क्वेश्चन क्या है? देखो अगला क्वेश्चन ये है, देखो हरियाणा में कब से अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव की शुरुआत की गई थी? की गई थी ये की गई थी चौदह फरवरी से। कब की गई थी? चौदह फरवरी से की गई थी, मत चौदह फरवरी से की गई थी। देखो अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव की शुरुआत चौदह फरवरी से की गई थी। हर साल हर साल आदि बद्री जो यमुनानगर के अंदर है, आदि बद्री और कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव का आयोजन किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव की शुरुआत चौदह फरवरी से यमुनानगर के आदि बद्री से की गई है। अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव का आयोजन चौदह फरवरी से सोलह फरवरी किया गया है। चौदह फरवरी से सोलह फरवरी सोलह फरवरी के मध्य सरस्वती महोत्सव का आयोजन किया जा चुका है। सर यमुनानगर के बारे में छोटी मोटी बातें पढ़ा बताओ। देखो यमुनानगर के बारे में देखो आप सबको पता है यमुनानगर की स्थापना कब हुई थी? एक नवंबर एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को यमुनानगर की स्थापना हुई थी। ठीक है सर, इसका प्राचीन नाम भी है सर इसका यमुनानगर का, वो क्या है सर? वो है अब्दुल्लापुर, वो है अब्दुल्लापुर, अब्दुल्लापुर नाम है सर इसका, प्राचीन नाम अब्दुल्लापुर। ठीक है सर। सर इसका एक क्वेश्चन और बताओ यमुनानगर से, ये इंपॉर्टेंट लग रहा है इसलिए बताओ। देखो आप सबको पता है बंदा बहादुर सिंह गुरुद्वारा भी कहाँ पर है? बंदा बहादुर सिंह, बंदा बहादुर, बंदा बहादुर सिंह गुरुद्वारा भी तो यमुनानगर के अंदर है। गुरुद्वारा, ये गुरुद्वारा ये भी यमुनानगर के अंदर है। आप सबको पता है, आप सबको पता है यमुनानगर और कुरुक्षेत्र की बात इस क्वेश्चन में आई है तो हम कुरुक्षेत्र के बारे में भी पढ़ेंगे, हम कुरुक्षेत्र के बारे में भी पढ़ेंगे। देखो कुरुक्षेत्र के बारे में अगर आपसे पूछ ले कि कुरुक्षेत्र की स्थापना कब हुई थी, आप सबको पता है, आप बहुत तेज हो, आप बहुत तेज हो कि तेईस जनवरी, तेईस जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को कुरुक्षेत्र की स्थापना हुई थी। आप सबको पता है। आप कहोगे सर कुरुक्षेत्र को तो धर्मनगरी भी कहते हैं, कुरुक्षेत्र को तो धर्मनगरी भी कहते हैं, धर्मनगरी। और क्वेश्चन में पूछ लिया गया था कि वैदिक सभ्यता का पालन हम किस नगर को कहते हैं? वैदिक, वैदिक सभ्यता का पालन, सभ्यता का पालन हम किस नगर को कहते हैं? कुरुक्षेत्र को कहते हैं, आप सबको पता है। सर एक पैराकिट पर्यटन स्थल भी है, सर एक पैराकिट पर्यटन स्थल भी है कुरुक्षेत्र के अंदर। सर ये कुरुक्षेत्र में नहीं है, ये पिपली कुरुक्षेत्र में है, पिपली कुरुक्षेत्र में है। सर एक पैराकिट पर्यटन स्थल भी है कुरुक्षेत्र के अंदर। कुरुक्षेत्र के अंदर कहाँ पर है? पिपली के अंदर पैराकिट पर्यटन स्थल भी है। ठीक है सर, आगे बताओ अगला क्वेश्चन क्या बनता है सर? देखो अगला क्वेश्चन क्या बनता है, अगला क्वेश्चन ये बनता है कि हरियाणा के किस जिले में पहली बार K seven qualifiers premium national kabaddi league खेली जाएगी, खेली जाएगी बताओ भाई इसका आंसर क्या है?
इसका आंसर आप बताओगे, इसका आंसर है सोनीपत। चीख चीख के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं। सोनीपत ये कह रहा है कि मैं हूं। सोनीपत जिले में पहली बार K seven qualifiers premium national kabaddi league खेली जाएगी। सर ये कब खेली जाएगी? सर ये कब खेली जाएगी? एक मार्च से, एक मार्च से चार मार्च, चार मार्च तक, मार्च तक ये खेली जाएगी, खेली जाएगी, आप सबको पता है। इसमें 21 साल से कम, 21 साल से कम उम्र के, कम उम्र के, कम उम्र के बच्चे हिस्सा लेंगे। इस प्रतियोगिता में 16 टीमें भाग लेंगी। इस प्रतियोगिता में 16 टीमें, 16 टीमें भाग लेंगी। सर सोनीपत की स्थापना कब हुई थी सर? सर सोनीपत की स्थापना कब हुई थी? आपने ये तो बताया नहीं, ये तो बताया नहीं कि सोनीपत की स्थापना कब हुई थी। देखो सोनीपत की स्थापना हुई थी 22 दिसंबर, 22 दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को, उन्नीस सौ बहत्तर को सोनीपत की स्थापना हुई थी। सर महाभारत काल में सोनीपत को स्वर्णप्रस्थ कहते थे। सर महाभारत काल में सोनीपत को स्वर्णप्रस्थ कहते थे, स्वर्णप्रस्थ कहते थे। आप बहुत तेज हो, आपको सब पता है, स्वर्णप्रस्थ कहते थे। सर यहाँ पर ना सोरा की मिट्टी से बनी एक मूर्ति भी मिली है। सोरा, सोरा की मिट्टी, सोरा की मिट्टी, मिट्टी से बनी एक मूर्ति भी बनी है, एक मूर्ति भी मिली है, मूर्ति भी मिली है। कहाँ पर मिली है? हम सोनीपत की बात कर रहे हैं तो सोनीपत के अंदर ही मिलेगी। सोनीपत आप सबको पता है सर, सोरा तो एक खनिज होता है, सोरा सो, सोरा सो एक खनिज का प्रकार होता है, सोरा एक खनिज का प्रकार होता है। सोरा की मिट्टी से बनी एक मूर्ति, सोरा की मिट्टी से बनी एक मूर्ति है, मूर्ति। पता नहीं मैं गलती क्यों करता हूँ, पता नहीं मैं गलती क्यों करता हूँ। मिट्टी से बनी मूर्ति का मिली है सोनीपत में, सोनीपत में मिली है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, हरियाणा के कितने कानूनों से पंजाब शब्द हटाया जाएगा? बताओ भाई, आपके पास ऑप्शन है, आपके पास ऑप्शन है। जब तक आपके पास ऑप्शन है आपको जरा सा भी नहीं घबराना, आपको जरा सा भी नहीं घबराना। ऑप्शन है, ऑप्शन एक सौ तिरसठ, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी एक सौ तिरसठ। देखो हरियाणा के एक सौ तिरसठ कानूनों को पंजाब शब्द से हटाया जाएगा। ऐसा करने से क्या होगा सर? ऐसा करने से क्या होगा? ऐसा करने से स्वाभिमान, स्वाभिमान की भावना जागृत होगी, अपनापन महसूस होगा। जब से हरियाणा पंजाब से अलग हुआ है, तब से हरियाणा पंजाब कानून की पंजाब कानून साथ के साथ चल रही हैं। इसलिए पाँच मार्च से शुरू हो रहे पाँच मार्च से शुरू हो रहे हरियाणा विधानसभा के बजट सत्र में राज्य के सभी कानून हरियाणवी हो जाएंगे, सभी कानून हरियाणवी हो जाएंगे, पंजाब पंजाब से अलग हो जाएंगे। हाँ सबको पता है पंजाब के कानून और हरियाणा के कानून अलग अलग हो जाएंगे। चौवन वर्षों से हरियाणा की शासन व्यवस्था, चौवन वर्षों से हरियाणा की शासन व्यवस्था पंजाब के कानूनों पर आधारित है, कानूनों पंजाब के कानूनों के आधार पर चल रही है। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन बताओ, किस योजना के तहत हथनी कुंड बैराज, किस योजना के तहत हथनी कुंड बैराज का सारा सिस्टम ऑटोमेटिक होने का फैसला लिया गया है? बताओ भाई, किस योजना के तहत? वो है स्काडा। स्काडा योजना के तहत हथनी कुंड बैराज का सारा सिस्टम इकतीस मार्च से इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस से इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस से सारा सिस्टम हथनी कुंड बैराज का ऑटोमेटिक हो जाएगा। सर स्काडा स्कीम के तहत तीन पॉइंट स्काडा स्काडा स्कीम के तहत तीन पॉइंट तीन जीरो करोड़ रुपए की रुपए रुपए खर्च किए जाएंगे। देखो स्काडा स्कीम के तहत तीन पॉइंट तीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इस योजना के तहत हथनी कुंड बैराज पर सॉफ्टवेयर के माध्यम से पल पल पानी के स्तर की जानकारी अधिकारियों के पास जाती रहेगी। सर स्काडा की फुल फॉर्म क्या है? सर स्काडा की फुल फॉर्म क्या है? आपने अब तक इसकी फुल फॉर्म नहीं बताई। स्काडा की फुल फॉर्म है supervisory control and data acquisition. देखो लिख देता हूं मैं, supervisory super supervisory control and acquisition, A C Q U I S T I O N, acquisition. ठीक है सर। हथनी कुंड के जितने भी गेट हैं, हथनी कुंड के जितने भी गेट हैं, जितने भी क्या बत्तीस ही तो गेट हैं, बत्तीस गेट पर सभी पर सीसीटीवी कैमरे लगेंगे और सेंसर लगेंगे, जिससे पानी के स्तर बढ़ने व घटने की जानकारी जानकारी मिलती रहेगी, जानकारी मिलती रहेगी। सर यमुनानगर की स्थापना कब हुई थी? यमुनानगर की स्थापना कब हुई थी? आपने पीछे बताया था, आप एक बार और बता दो, आप एक बार और बता दो। इसकी स्थापना हुई थी एक नवंबर, एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को। आप कहो और हम, हम आपकी बात ना माने, ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा हो सकता है क्या? एक नवंबर उन्नीस सौ नवासी को यमुनानगर की स्थापना हुई थी। और अगर आपसे पूछे, अगर आपसे एग्जामिनर ये पूछे सिखों की पहली राजधानी कौन सी थी?
सिखों की पहली राजधानी कौन सी थी? वो थी यमुनानगर। सिखों की पहली राजधानी किसे कहते हैं? यमुनानगर को कहते हैं। सिखों की पहली राजधानी, राजधानी हम किसे कहते हैं? यमुनानगर को कहते हैं साहब, यमुनानगर को कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन बताओ, अगला क्वेश्चन क्या है? देखो अगला क्वेश्चन ये है, पढ़ो भाई। अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में हरियाणा सरकार ने किस राज्य की तर्ज पर पंचायती राज संस्थाओं की कमान प्रशासकों के हाथ में सौंपने का निर्णय लिया है? निर्णय लिया है, वो लिया उत्तर प्रदेश भाई। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी चिक चिक क्या कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं। देखो हरियाणा में 23 फरवरी को पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा और पंचायती प्रतिनिधियों के अधिकार छिन जाएंगे। चुनाव में देरी के चलते प्रशासकों के हाथों में कमान सौंपने का निर्णय लिया है। चुनाव में देरी के चलते प्रशासकों के हाथों में कमान सौंपने का निर्णय लिया है। आप सबको पता है हरियाणा राज्य में 22 जिले परिषद हैं, 22 जिले परिषद हैं, आप सबको पता है। आप सबको पता है एक जिले में एक जिला परिषद होता है और हमारे हरियाणा में 22 जिले हैं, तो 22 ही जिले परिषद होंगे, आप सबको पता है। और हरियाणा में 142 क्या है? 142 ब्लॉक समितियां, ब्लॉक समितियां, ब्लॉक समितियां कितनी है? एग्जाम में यही पूछ लिया जाता है कि हरियाणा में कितनी ब्लॉक समितियां, ये भी पूछ लिया जाता है। अगर आपसे पूछे कि 6205 क्या है, 6205 क्या है हरियाणा में, आप तुरंत बता देना ग्राम पंचायत। आप तुरंत बता देना कि हरियाणा में छह हजार दो सौ पाँच ग्राम पंचायत है, आप तुरंत बता देना, आप बहुत तेज हो। देखो उत्तर प्रदेश की बारी आई है, उत्तर प्रदेश का नाम आया है, इसके बारे में छोटी मोटी बातें पढ़ लेते हैं, पढ़ लेते हैं। यूपी मतलब उत्तर प्रदेश। सर इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी क्या है? लखनऊ। लखनऊ को हम नवाबों का शहर कहते हैं और लखनऊ गोमती नदी के किनारे है, आप सबको पता है। सर इसके मुख्यमंत्री कौन है यूपी के? आप सबको पता है योगी आदिनाथ, योगी आदित्यनाथ, योगी उत्तर प्रदेश के सीएम है, सीएम है। सर इसके राज्यपाल कौन है? राज्यपाल बताओ, राज्यपाल कौन है सर? आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल है, आनंदीबेन पटेल है। ठीक है सर। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन ये है, हरियाणा में अब किस वेबसाइट से डाउनलोड किए गए दस्तावेज बिना सरकारी अधिकारी के, सरकारी के साइन के भी पूरी तरह मान्य होंगे? देखो क्वेश्चन ये है, हरियाणा में अब किस वेबसाइट से डाउनलोड किए गए दस्तावेज बिना सरकारी अधिकारी के साइन के भी पूरी तरह मान्य होंगे? बताओ भाई।
ये है आंसर सी, जमाबंदी डॉट कॉम। अगर आप कहा गया है कि आप जमाबंदी डॉट कॉम वेबसाइट से डाउनलोड किए गए दस्तावेज बिना सरकारी अधिकारी के साइन के भी पूरी तरह मान्य होंगे। अगर आप जमाबंदी डॉट कॉम से डॉक्यूमेंट डाउनलोड करते हो, उन पर अधिकारियों के साइन करवाने जरूरी नहीं है, ये मान्य नहीं है। कहा गया है जमीन संबंधी जितने भी डॉक्यूमेंट है, जमीन संबंधी जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनको दोबारा अटेस्टेड नहीं करवाना होगा। इसलिए उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा कि आप जमाबंदी डॉट कॉम से दस्तावेजों को डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो। अगला क्वेश्चन क्या है सर, वो बताओ। देखो हाल ही में हरियाणा के किस जिले में run for Ram, run for Ram marathon का आयोजन किया गया है, ये बताओ सर, ये बताओ। इसका आंसर क्या है सर? इसका आंसर है सी, आंसर सी चिक चिक के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं। इसका आंसर है गुरुग्राम। गुरुग्राम, देखो गुरुग्राम जिले में rain for run for Ram marathon का आयोजन किया गया है। रन फॉर राम मैराथन का आयोजन किया गया है अयोध्या में। अयोध्या में भगवान श्री राम मंदिर निर्माण के लिए चल रहे अभियान के तहत रन फॉर राम के तहत सात किलोमीटर लंबी मैराथन निकाली गई है। सात किलोमीटर लंबी मैराथन निकाली गई है, जिसमें छह सौ से अधिक राम भक्त दौड़े, राम भक्त दौड़े। सर गुरुग्राम के बारे में ना छोटी मोटी बातें बताओ, छोटी मोटी बातें बताओ। आप कहोगे सर गुरुग्राम के अंदर ना एक बारबेट झील है, बारबेट झील है गुरुग्राम के अंदर एक बारबेट झील है गुरुग्राम के अंदर है सर ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बनता है सर? सर हम बताएंगे, आप मत बताना, हम बताएंगे अगला क्वेश्चन क्या बनता है। सर इसमें ना एक सराय अलवृद्धि की मस्जिद भी है गुरुग्राम के अंदर है, सराय अलवृद्धि की, सराय अलवृद्धि की, अलवृद्धि की मस्जिद भी है सर इसके अंदर। आपको तो सब पता है, आप बहुत इंटेलिजेंट हो। वो है गुरुग्राम के अंदर, वो है गुरुग्राम के अंदर। अगर आपसे एग्जामिनर ये पूछ ले कि सराय अलवृद्धि की मस्जिद कहाँ पर है, आप तुरंत बता देना गुरुग्राम, गुरुग्राम। <clears throat> अगर आपसे ये पूछ ले कि सराय अलवृद्धि की मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था, अब की बार मैं बताऊंगा, आप नहीं, क्योंकि निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। वो करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने सराय अलवृद्धि की मस्जिद का निर्माण करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। सर इसके अंदर ना गुरुग्राम के अंदर एक फुटबॉल एकेडमी भी है, football academy, football academy. Sir ये ना एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि फुटबॉल अकादमी कहाँ पर स्थित है, वो है गुरुग्राम के अंदर है, वो है गुरुग्राम के अंदर। आप बहुत तेज हो, आप बहुत इंटेलिजेंट हो, आप दिन प्रतिदिन इंटेलिजेंट होते जा रहे हो। वो फुटबॉल एकेडमी है गुरुग्राम के अंदर, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन क्या है? <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या है सर, वो तो बताया नहीं आपने। देखो हम बता रहे हैं, हम बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन ये है, किस चैनल से, किस चैनल से मारकंडा नदी और सरस्वती नदी को आपस में जोड़ा जाएगा? आपस में जोड़ा जाएगा। आंसर बताओ आए। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है Kaithal supply channel, option B. Option B ये कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं। ऑप्शन बी है कैंथल सप्लाई चैनल। देखो मारकंडा नदी और सरस्वती नदी को कैंथल सप्लाई चैनल से जोड़ा जाएगा। सर मारकंडा नदी का उद्गम स्थल बताओ। सर मारकंडा नदी का उद्गम स्थल बताओ। मारकंडा नदी, इसका उद्गम स्थल क्या है सर? इसका उद्गम स्थल है नाहन के पास, नाहन के पास शिवालिक की पहाड़ियां। सर नाहन की पहाड़ियां तो हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में है। मारकंडा नदी का उद्गम स्थल हिमाचल प्रदेश में नाहन की पहाड़ियों के पास है। सर मारकंडा का प्राचीन नाम क्या है? सर मारकंडा का प्राचीन नाम क्या है? आपने ये तो बताया नहीं। मारकंडा का प्राचीन नाम है अरुणा। प्राचीन नाम पूछ ले आपसे कोई भी तो आप झट से बता देना अरुणा, अरुणा बता देना। मारकंडा का प्राचीन नाम है अरुणा। सर सरस्वती नदी का उद्गम स्थल क्या है? सरस्वती नदी का उद्गम स्थल क्या है सर? अब अगर एग्जाम में आ गया तो हम क्या बताएंगे? हम एग्जाम में क्या बताएंगे? सरस्वती नदी का उद्गम स्थल है सिरमौर की पहाड़ियां, सिरमौर की पहाड़ियां। सर सिरमौर की पहाड़ियां तो हिमाचल प्रदेश में है। हाँ आप ठीक कह रहे हो, सिरमौर की पहाड़ियां हिमाचल प्रदेश के अंदर है, सरस्वती नदी का उद्गम स्थल है। सर सरस्वती नदी की सहायक नदियां कौन कौन सी है? मारकंडा सहायक नदी या कौन कौन सी है सर इसकी? सरस्वती की सहायक नदियां कौन कौन सी है सर? वो है मारकंडा और टांगरी। मारकंडा, मारकंडा और टांगरी किसकी सहायक नदियां है? वह सरस्वती की। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मारकंडा और टांगरी किसकी सहायक नदियां हैं? सरस्वती की। सर सरस्वती की खुदाई तो ना एक गांव से हुई है, यमुनानगर के अंदर एक गांव है सर, उस गांव का नाम क्या है? उस गांव का नाम है मुगलावली। मुगलावली, मुगलावली गांव है यमुनानगर के अंदर है, वहां पर सरस्वती की खुदाई हुई है। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ सर, जल्दी बताया करो सर आप। देखो अगला क्वेश्चन ये है, हरियाणा के किस जिले के नवदीप ने भाला फेंक में आठवीं बार पैरा विश्व पैरा चैंपियनशिप, चैंपियनशिप जीती? इसका आंसर क्या है सर? इसका आंसर है Panipat. Option C, option C Panipat. देखो पानीपत जिले के नवदीप ने भाला फेंक में आठवीं बार विश्व पैरा चैंपियनशिप जीती। इसकी उम्र कितनी है सर? बीस साल का ये नवदीप है, बीस साल का नवदीप है, बीस साल का उम्र है इसकी, बीस साल का। देखो सर इसकी हाइट कितनी है? हाइट, हाइट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कद में छोटा है, ये चार फीट का है, चार फीट का है नवदीप है जो पानीपत का है, ये भाला फेंकता है।
सर आप, सर आपको पता है, सर आपको पता है यहाँ पर ना शिवाजी स्टेडियम एक पानीपत में, शिवाजी स्टेडियम एक पानीपत में है। शिवाजी स्टेडियम, शिवाजी स्टेडियम कहाँ पर है सर? ये पानीपत के अंदर है, पानीपत के अंदर है सर। यहाँ पर ना एक पानीपत को हम ना गुलाब, पानीपत में ना गुलाब सबसे ज्यादा होते हैं, गुलाब सबसे ज्यादा कहाँ पर होते हैं? पानीपत के अंदर है सर। स्काई लार्क पर्यटन स्थल भी तो है इसके अंदर, पानीपत में स्काई लार्क, स्काई लार्क पर्यटन स्थल भी तो है पानीपत के अंदर, पानीपत के अंदर, पानीपत के अंदर। सर एक काबुली बाग भी है, काबुली बाग मस्जिद भी है पानी, पानीपत के अंदर। ठीक है, आप ठीक कह रहे हो, आप बहुत तेज हो। काबुली बाग मस्जिद भी है पानीपत के अंदर। अगला क्वेश्चन क्या है सर, वो बताओ। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देखो ये रहा, हाल ही में आईएसए के महानिदेशक के रूप में किसे नामित किया है? किसे नामित किया है? इसका आंसर बताओ भाई। इसका आंसर है doctor Ajay Mathur, option A, option A doctor Ajay Mathur इसका आंसर है। देखो डॉक्टर अजय माथुर को आईएसए के महानिदेशक मतलब डीजी के रूप में, महानिदेशक होता है डीजी, डॉक्टर अजय माथुर को आईएसए के महानिदेशक के रूप में नामित किया है। सर आईएसए होता क्या है? आईएसए की फुल फॉर्म बताओ सर, फुल फॉर्म बताओ आईएसए की फुल फॉर्म क्या होती है? आईएसए की फुल फॉर्म बताओ सर। इसकी फुल फॉर्म होती है international solar alliance, international, international, international solar alliance, solar alliance. क्या है सर, आपने हिंदी में तो बताया नहीं, हिंदी में तो बताओ। हिंदी में क्या है सर इसका? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। सर इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है आईएसए का? गुरुग्राम में, गुरुग्राम में है। कहाँ पर है सर? है गुरुग्राम में। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ। <clears throat> अगला क्वेश्चन ये है, देखो हाल ही में किसे मेरा पानी मेरी विरासत योजना का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? बताओ भाई। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है Manika Shivkant, option D, option D. Manika चिक चिक क्या कह रही है कि मैं हूं, मैं हूं, मनिका शिवकंद। देखो मेरा पानी मेरी विरासत योजना क्या है? हरियाणा में भूजल का जो देखो हरियाणा में भूजल का जो स्तर धीरे धीरे नीचे जा रहा है, उससे लोगों को जागरूक करवाना। आप सबको पता है महेंद्रगढ़ जिला में पानी का स्तर बहुत नीचे तक जा चुका है। चावल की खेती जहां ज्यादा होती है वहां पानी की जरूरत ज्यादा होती है, इसलिए हरियाणा सरकार ने कहा कि धान की खेती ना क्या करो आप, हरियाणा सरकार ने धान की खेती ना करने के आदेश दिए हैं। देखो, अगर आप इस योजना के तहत धान की खेती नहीं करते और अन्य फसल बोते हो, अगर अन्य फसल बोते हो तो हरियाणा सरकार हरियाणा सरकार आपको एक एकड़ के हिसाब से सात हजार रुपये देगी। एक एकड़ के हिसाब से आपको सात हजार रुपये देगी। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन क्या है सर, वो देखो, अगला क्वेश्चन ये है, हाल ही में उप मुख्यमंत्री, हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कितने जिलों में पेरी अर्बन कृषि शुरू करने का फैसला लिया है? शुरू किया है क्या सर? इसका आंसर क्या है सर? इसका आंसर है चार। चार जिलों से, चार जिलों से हरियाणा सरकार ने पेरी अर्बन कृषि शुरू करने का फैसला लिया है। सर ये चार जिले कौन कौन से है? सर ये चार जिले कौन कौन से हैं? चार जिले बताओ। पहला जिला है सोनीपत, पहला जिला है सोनीपत, सोनीपत। दूसरा जिला कौन सा सर? वो है झज्जर, वो है झज्जर। सर तीसरा जिला, तीसरा जिला बताओ सर। गुरुग्राम, वो है गुरुग्राम। और चौथा जिला है फरीदाबाद, वो है फरीदाबाद। ठीक है सर, ठीक है सर। देखो पेरी अर्बन कृषि होती क्या है सर, ये बताओ। देखो पेरी अर्बन कृषि का मतलब है बागवानी, पशुपालन, मत्स्य पालन, फ्लोरिकल्चर, मतलब फूलों की खेती की जाए। हरियाणा में इन स्थानों पर इनकी खेती की जाए, बागवानी की, पशुपालन, मत्स्य पालन और फूलों की खेती की जाए। इसे क्या हुआ सर? इस, इस खेती क्यों करी जाए सर, ऐसा क्यों करना चाहिए? क्योंकि आप सबको पता है मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल के तहत ये खेती करके आप अपना दर्ज, अपना नाम इस, इस स्कीम के तहत दर्ज करवा सकते हो। मेरी फसल मेरा ब्यौरा में इस पोर्टल में अपना नाम दर्ज करवाओ और ये खेती करवाओ। ये खेती करोगे तो आपको सरकार आर्थिक लाभ देगी, आपको सरकार लाभ देगी अगर आप ये खेती करते हो। बागवानी की, पशुपालन की, मत्स्य पालन की और फूलों की खेती करते हो तो आपको हरियाणा सरकार, आपको हरियाणा सरकार आर्थिक लाभ देगी। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ सर। अगला क्वेश्चन ये है, देखो अगला क्वेश्चन ये है, अगला क्वेश्चन हमारा हरियाणा करंट अफेयर का लास्ट क्वेश्चन है, फिर हम शुरू करेंगे सेंटर जीके के क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है ये हरियाणा करंट अफेयर का, हरियाणा करंट अफेयर का। देखो हरियाणा के किस जिले के रोहतास खिलेरी अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ाई करेंगे? रोहतास खिलेरी कहाँ के है? यह हिसार के। देखो रोहतास खिलेरी अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी हिसाब है? वह किलीमंजारो, किलीमंजारो, किलीमंजारो है साउथ अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलीमंजारो।
किलिमंजारो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। सर कितनी ऊंचाई इसकी? पाँच हजार आठ सौ पचानवे मीटर, पाँच हजार आठ सौ पचानवे मीटर। अगर ये है समुद्र तल से, ये है समुद्र तल से, अगर आधार से पूछ ले सर, आधार से कितनी होगी? आधार से है पाँच हजार आठ सौ बावन, पाँच हजार आठ सौ बयासी, बावन ही है, बयासी है, पाँच हजार आठ सौ बयासी है आधार से, और समुद्र तल से है पाँच हजार आठ सौ पचानवे मीटर। आपसे एग्जाम में इतना ही पूछा जाता है कि माउंट किलिमंजारो की ऊंचाई कितनी है? पाँच हजार आठ सौ पचानवे। अगर वो कहे कि आधार से बताओ तो पाँच हजार आठ सौ बयासी है। सर हिसार जिले की स्थापना कब हुई थी? सर हिसार जिले की स्थापना कब हुई थी? जो रोहतास खिलेरी है ना, ये हिसार के हैं, तो हिसार की स्थापना बताओ। आपको पता है एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब हरियाणा बना उसी टाइम, उसी समय हिसार था। सर आप सर हरि हिसार को तो ना हरियाणा की स्टील सिटी भी कहते हैं, स्टील सिटी भी कहते हैं, स्टील सिटी। सर आपको पता है हिसार को तो ना मैग्नेट सिटी भी कहते हैं, मैग्नेट सिटी भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बताओ सर, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, हाल ही में किस क्रिकेटर को वर्ष 2020-21 का एलन बॉर्डर मेडल सम्मान मिला है? बताओ भाई किसको मिला है? Option D, option D Steven Smith. चिक चिक के कह रहा हूं कि मैं हूं, मैं हूं, मुझे मिला है, मुझे मिला है। देखो ऑस्ट्रेलिया के धाकड़ बल्लेबाज स्टीवन स्मिथ को वर्ष 2020-21 का एलन बॉर्डर मेडल सम्मान मिला है। सर ये एलन बॉर्डर मेडल है ना, ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च क्रिकेट सम्मान माना जाता है, ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च क्रिकेट सम्मान माना जाता है। सर स्टीवन स्मिथ को ना, सर स्टीवन स्मिथ को इससे पह, इससे पहले दो बार और मिल चुका है, इस, इससे पहले दो बार और मिल चुका है। सर 2019-20 का किसको मिला था? 2019 का और 20 का सर ये अवार्ड किसको मिला था? वो मिला था डेविड वार्नर को, डेविड वार्नर को, डेविड वार्नर को। और 2020-21 का किसको मिला है? स्टीवन स्मिथ को। 2020-21 का मिला है स्टीवन स्मिथ को, स्टीवन स्मिथ को आप सबको पता है। स्टीवन स्मिथ को पीछे दो बार और मिल चुका है। ठीक है सर, ऑस्ट्रेलिया के बारे में ना कुछ छोटी मोटी बातें बताओ ऑस्ट्रेलिया के बारे में। देखो आप सबको पता है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या सर है? कैनबरा, कैनबरा है, कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा, आप सबको पता है। अगर आपसे ऑस्ट्रेलिया के पीएम पूछे, पीएम बता देना, किसको बताएं sir? PM Scott Morrison, Scott Morrison, Scott Morrison है ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री। ठीक है सर। सर ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है? मुद्रा क्या बताएंगे? मुद्रा है डॉलर। ठीक है सर, डॉलर, डॉलर बता देंगे सर।
हमने सुना है ऑस्ट्रेलिया की खोज 1770 में हुई थी, 1770 में हुई थी, ठीक, हाँ आप ठीक कह रहे हो, ऑस्ट्रेलिया की खोज 1770 में हुई थी। सर किसने की थी, उनका नाम क्या था? James Cook. James Cook ने 1770 में ऑस्ट्रेलिया की खोज कर दी थी। और आपको पता है ऑस्ट्रेलिया को हम प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया को हम प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं। और ऑस्ट्रेलिया की खोज 1770 में हुई थी, जेम्स कुक ने की थी। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन है, देखो भाई, प्रतिवर्ष विश्व दलहन दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व दलहन दिवस कब मनाया जाता है सर? ये मनाया जाता है 10 फरवरी को। ठीक है सर, 10 फरवरी को। दस, दुनिया भर में, दुनिया भर में 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया जाता है। सर पहली बार कब मनाया गया था? सर पहली बार कब मनाया गया था? 2016 में मनाया गया था। पहली बार, पहली बार देखो, पहली बार 2016 को अंतर्राष्ट्रीय दाल, दाल वर्ष घोषित किया गया था। और लेकिन विश्व दलहन दिवस मनाने का सिलसिला 10 फरवरी 2018 से चला था। 10 फरवरी 2018 से चला था। 10 फरवरी 2018 से विश्व दलहन दिवस मनाने का सिलसिला चला था और वर्ष घोषित किया गया था 2016 में। वर्ष घोषित किया गया था 2016 में, मनाने जाना लग गया था 2018 से। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन बताओ, अगला क्वेश्चन क्या बनता है, अगला क्वेश्चन बताओ सर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये है, किस खिलाड़ी को जनवरी 2021 के लिए ICC man player of the month award के लिए चुना गया है? क्वेश्चन ये है, किस खिलाड़ी को जनवरी 2020, जनवरी 2021 के लिए ICC men's player of the month award के लिए चुना गया है? सर इनका नाम क्या है? इनका नाम है डी, डी चिक चिक के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं, ऋषभ पंत। ऋषभ पंत इसका सर, ऋषभ पंत ना उत्तराखंड के है सर, ऋषभ पंत ना उत्तराखंड के है, आप ठीक कह रहे हो। देखो आईसीसी ने भारतीय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को जनवरी 2020-21 का, जनवरी 2021 का ICC men's player of the month चुना है। आईसीसी द्वारा इस अवार्ड की शुरुआत इसी साल 2020 में की गई है, जिसमें महीने का बेस्ट क्रिकेटर चुना जाता है। देखो मैं इस बात को दोबारा रिपीट कर देता हूं क्योंकि ये बात इंपॉर्टेंट है। देखो आईसीसी ने भारतीय क्रिकेट टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को जनवरी 2020, जनवरी 2021 का ICC men's player of the month चुना है। आईसीसी द्वारा इस अवार्ड की शुरुआत इसी साल 2021 में की गई है, जिसमें महीने का बेस्ट क्रिकेट चुना जाता है। ठीक है सर, आईसीसी की फुल फॉर्म बताओ, आपने अब तक तो ये तो बताई नहीं, आप शांति रखो, हम ये भी बताएंगे। देखो आईसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है sir? International cricket council, international Internet international cricket council, cricket council. क्या सर आपने हिंदी में तो बताया नहीं, क्या सर आपने हिंदी में तो बताया नहीं। काउंसिल है इसकी, देखो देख लेना, काउंसिल हिंदी में है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद हिंदी में कहते हैं। सर आईसीसी की स्थापना ना पंद्रह जून, पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को हुई थी, हम, हम सब, हमको सब पता है। आईसीसी की स्थापना पंद्रह जून दो हजार, पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को हुई थी, ठीक है, आपको सब पता है। सर इसका हेडक्वार्टर ना दुबई में है, सर इसका हेडक्वार्टर ना दुबई में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बताओ सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन ये है, आपकी स्क्रीन पर ये रहा, देखो किस राज्य की सरकार ने हाल ही में छात्रों के लिए मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा स्कीम की घोषणा की है? इसका आंसर बताओ भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह है Delhi, option B, option B. देखो दिल्ली सरकार ने मेधावी छात्रों को स्कॉलरशिप देने का फैसला लिया है। कक्षा नौवीं के विद्यार्थी मेधावी छात्रों को एक हजार मेधावी छात्रों को एक हजार मेधावी छात्रों को पांच हजार रुपये राशि विज्ञान छात्रवृत्ति के रूप में देने की घोषणा की है। इस योजना के माध्यम से बच्चों में वैज्ञानिक प्रवृत्ति को बढ़ावा देने का प्रयास किया है। सर मेधावी छात्र होते कौन है? मेधावी छात्र का मतलब है जो बच्चे लिखने पढ़ने में बहुत इंटेलिजेंट हैं, उनको कहते हैं मेधावी छात्र, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कर्नाटक का इकतीसवां जिला बनाया गया? किसे बनाया गया ये बताओ सर, ये तो इंपॉर्टेंट लग रहा है। हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। देखो कर्नाटक का इकतीसवां जिला, इकतीसवां जिला कौन सा बना है बताओ भाई? वो बना है विजयनगर, वो बना है विजयनगर, विजयनगर बना है, Vijayanagar. Option D, option D इकतीसवां जिला बना है विजयनगर। सर विजयनगर बना तो दिया, किसमें से काट कर बनाया है? किसमें से काट कर बनाया है ये तो बताओ, किसमें से काट कर बनाया है? ये काट कर बनाया है बेलारी से, बेलारी जिले से काट कर बनाया है विजयनगर, बेलारी। सर विजयनगर का हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? सर विजयनगर का हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? विजयनगर का हेडक्वार्टर होगा होसपेट में, होसपेट में, होसपेट में होगा, ठीक है सर। कर्नाटक के बारे में ना छोटी मोटी बातें बताओ, कर्नाटक के बारे में छोटी मोटी बातें बताओ। आप सबको पता है कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर है, कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर है, आप सबको पता है। सर इसके मुख्यमंत्री कौन है? इसके मुख्यमंत्री कौन है? वो है बी एस येदियुरप्पा, येदियुरप्पा, येदियुरप्पा है, ठीक है सर। इसके राज्यपाल कौन है? राज्यपाल बताओ, इसके राज्यपाल हैं, देखो इसके राज्यपाल हैं, राज्यपाल वो है वजुभाई वाला, वजुभाई वाला, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन बताओ अब, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन क्या है सर इसका? अगला क्वेश्चन है, देखो प्रतिवर्ष विश्व मिर्गी दिवस कब मनाया जाता है? अब फंस गए आप, ऑप्शन भी कितने अजीब अजीब है। प्रतिवर्ष विश्व मिर्गी दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप बताओगे, मैं नहीं। बताओ भाई। देखो इसका आंसर है फरवरी महीने के दूसरे सोमवार को। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी चिक चिक के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं। आपने इसकी चिक नहीं सुनी, आप इन्हें इस क्वेश्चन की चिक नहीं सुनी। ये कह रहा था कि मैं हूं, मैं हूं। फरवरी महीने के दूसरे सोमवार को। देखो 8 फरवरी 2021 को दुनिया भर में मिर्गी दिवस मनाया गया था। मिर्गी एक न्यूरोलॉजिकल स्थिति है, मिर्गी एक न्यूरोलॉजिकल स्थिति है जो दौरे का कारण बनती है। लोगों को मिर्गी के प्रति जागरूक करने के लिए फरवरी महीने के दूसरे सोमवार को विश्व भर में मिर्गी दिवस मनाया जाता है। सर ये न्यूरोलॉजिकल स्थिति होती क्या है? देखो हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड और न्यूरो मिलकर न्यूरो सिस्टम का निर्माण करते हैं, मतलब तैयार करते हैं। हमारा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड और न्यूरो मिलकर न्यूरो सिस्टम का निर्माण करते हैं और ये सभी मिलकर बॉडी के फंक्शन को कंट्रोल करते हैं। अगर इनमें कुछ प्रॉब्लम हो जाए, अगर इनमें कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो मिर्गी जैसी, मिर्गी जैसी समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ। देखो अगला क्वेश्चन ये है, किस राज्य में, किस राज्य में हाल ही में भारत का पहला थंडरस्टॉर्म रिसर्च, रिसर्च टेस्ट बैंड बनाने की घोषणा की है? इसका आंसर क्या है सर? इसका आंसर है सी, ओडिशा। उड़ीसा। देखो हाल ही में भारत मौसम विज्ञान विभाग ने उड़ीसा के बालासोर में, उड़ीसा के बालासोर में भारत के पहले थंडरस्टॉर्म थंडर, देखो थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बैंड को स्थापित करने की घोषणा की है। घोषणा की है। उड़ीसा और इसके पूर्वी राज्यों में बिजली के झटकों के कारण होने वाले जान, जान माल के घातक नुकसान को कम करना इसका उद्देश्य होगा। देखो मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारत मौसम विज्ञान विभाग ने उड़ीसा के बालासोर में भारत के पहले थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बैंड को स्थापित करने की घोषणा की है। उड़ीसा और उसके पूर्वी राज्यों में बिजली के झटके के कारण होने वाले जान माल के घातक नुकसान को कम करना इसका उद्देश्य होगा। ठीक है सर, उड़ीसा के बारे में ना छोटी मोटी बातें बताओ, उड़ीसा के बारे में बताओ सर। देखो उड़ीसा आप सबको पता है, उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। भुवनेश्वर उड़ीसा की राजधानी है। ठीक है सर, उड़ीसा के सीएम कौन है सर? इसके मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक, वो है नवीन पटनायक। ठीक है सर, इसके राज्यपाल कौन है?
राज्यपाल बताओ सर इसके। राज्यपाल तो आपने बताया नहीं। राज्यपाल है गणेशी लाल, गणेशी लाल सर, गणेशी लाल तो ना सिरसा के हैं, हम सबको सब पता है, हम बहुत तेज हैं। गणेशी लाल तो सर सिरसा के हैं, आप ठीक कह रहे हो, गणेशी लाल सिरसा के हैं और राज्यपाल हैं उड़ीसा के, उड़ीसा के। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन है, देखो देखो भाई, हाल ही में किसने फेमिना मिस इंडिया 2020 का खिताब जीता है? बताओ भाई किसने जीता है? वो जीता है मानसा, मानसा वाराणसी ने, मानसा वाराणसी ने, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी। देखो तेलंगाना की 23 वर्ष की मानसा वाराणसी ने फेमिना मिस इंडिया 2020 का खिताब जीता है। तेलंगाना की है, 23 वर्ष की है मानसा वाराणसी ने फेमिना मिस इंडिया 2020 का खिताब जीता है। ठीक है सर, आप तेलंगाना के बारे में ना छोटी मोटी बातें बताओ, ठीक है, आप कहो और हम आपकी बात ना माने, ऐसा हो सकता है क्या? देखो तेलंगाना, तेलंगाना सर, तेलंगाना की राजधानी तो हैदराबाद है, राजधानी तो हैदराबाद है, हैदराबाद। आप दिन प्रतिदिन तेज होते जा रहे हो। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद। सर इसके मुख्यमंत्री तो के चंद्रशेखर राव हैं, के चंद्रशेखर राव, राव हैं। सर आप ना मार्कर, मार्कर चेंज करो, ठीक है सर। इसके राज्यपाल कौन है सर? इसके राज्यपाल, राज्यपाल बताओ सर, इसके राज्यपाल हैं तेलंगाना के तमिलसई सुंदरराजन। देखो तमिल सी सुंदरराजन, सुंदर राजन इसके राज्यपाल हैं, सुंदरराजन इसके राज्यपाल हैं। सर तेलंगाना की स्थापना कब हुई थी? तेलंगाना की स्थापना कब हुई थी सर? यह हुई थी 2 जून 2014 को। सर तेलंगाना में कितने जिले आते हैं वो बताओ? 31 जिले आते हैं तेलंगाना के अंदर, 31 जिले। एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि तेलंगाना की स्थापना कब हुई, 2 जून 2014 को। जिले कितने आते हैं? 31 जिले आते हैं। सर अगला क्वेश्चन बताओ, आप ना जल्दी जल्दी बताया करो, ठीक है। देखो हाल ही में किस राज्य के वन विभाग ने मोनाल पक्षी की कलगी को टोपी पर लगाकर पहनने पर रोक लगाई है, रोक लगाई है? सर ये तो इंपॉर्टेंट लग रहा है, ये तो इंपॉर्टेंट लग रहा है, इसका आंसर बताओ जल्दी जल्दी बताओ सर। वो है Himachal Pradesh, option A, option A चिक चिक के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं। आप इनकी चिक सुना करो, आप इनकी चिक चिक सुना करो, जब आपको पता चलेगा कि इसका आंसर क्या है। इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश। देखो ये बड़े प्यार से समझेंगे हम इसको। देखो, हिमाचल प्रदेश के वन विभाग ने, वन विभाग ने मोनाल पक्षी की, मोनाल पक्षी की कलगी को टोपी पर लगाकर पहनने पर रोक लगाई है। सर ये कलगी क्या होती है? कलगी का मतलब है सिर के ऊपर जो पंख होते हैं ना, सिर के ऊपर जो पंख होते हैं जिसको हम ताज भी बोलते हैं, जैसे मोर के ऊपर पंख होते हैं हम उसको मोर का ताज बोलते हैं, वैसे ही, वैसे ही मोनाल पक्षी के सिर पर कलगी होती है, पंख होते हैं। हिमाचल प्रदेश के लोग क्या करते थे, उस कलगी को काटकर अपनी टोपी पर, टोपी के ऊपर पहनते थे। अब ऐसा नहीं होगा, अब ऐसा नहीं होगा। हिमाचल प्रदेश के आदेश के अनुसार अब जो भी व्यक्ति मोनाल पक्षी के किसी भी भाग को धारण करता है, धारण करता है, उसके खिलाफ बड़ी कार्रवाई होगी। आदेश की अवहेलना करने पर तीन से सात सा, तीन से सात साल की जेल होगी और कम से कम दस हजार का जुर्माना लगेगा। ठीक है सर, हिमाचल प्रदेश के बारे में तो बताओ। हिमाचल प्रदेश एचपी सर, इसकी राजधानी तो ना दो है, दो, दो है सर। एक तो है समर और एक है विंटर, एक है समर एक है विंटर। समर है शिमला, समर है शिमला और विंटर है धर्मशाला, विंटर है धर्मशाला। ठीक है सर, और बताओ सर इसके मुख्यमंत्री कौन है? हिमाचल के, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर, जयराम ठाकुर इसके मुख्यमंत्री है। सर इसके राज्यपाल कौन है? राज्यपाल कौन है? राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय, बंडारू दत्तात्रेय, दत्तात्रेय। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन बताओ, जल्दी बताओ सर। देखो अगला क्वेश्चन ये है, प्रतिवर्ष विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर आप बताओ कि मैं नहीं बताओ आज। इसका आंसर है ऑप्शन ए तेरह फरवरी, तेरह फरवरी, तेरह फरवरी को दुनिया भर में विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस की, दो हज़ार इक्कीस की थीम क्या है? रेडियो की क्या थीम है दो हज़ार इक्कीस की? दो हज़ार इक्कीस की देखो, दो हज़ार इक्कीस की थीम है new world, new world, new radio, new radio, new radio, ये इसकी थीम है। थीम भी लिख देता हूं मैं, थीम। देखो दुनिया भर में विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है तेरह फरवरी को। दो हज़ार इक्कीस की थीम क्या है? न्यू वर्ल्ड न्यू रेडियो। ठीक है सर, विश्व रेडियो दिवस की शुरुआत कब हुई थी सर? रेडियो की शुरुआत कब हुई, कब हुई थी? विश्व रेडियो दिवस की शुरुआत हुई थी दो हज़ार ग्यारह में। दो हज़ार ग्यारह में पहला रेडियो दिवस कब मनाया गया था सर? तेरह फरवरी को। तेरह फरवरी दो हज़ार ग्यारह को पहला रेडियो दिवस मनाया गया था। ठीक है सर। सर इसका उद्देश्य क्या है? आपने उद्देश्य नहीं बताया।
उद्देश्य क्या है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सार्वजनिक बहस और शिक्षा के प्रसार में रेडियो रेडियो के महत्व को समझना। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ सर, आप जल्दी बताया करो, जल्दी जल्दी बताया करो। देखो जल्दी मत करो, जल्दी काम होता है शैतान का, लेकिन शैतान का आप शैतान नहीं हो, आप इंसान हो। देखो अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन ये बनता है, कौन व्यक्ति हाल ही में इटली के नए प्रधानमंत्री बने? बताओ भाई, ये इंपॉर्टेंट है। कौन बने हैं? वो बने हैं Mario Draghi. Option C, option C Mario Draghi Italy की नई प्रधानमंत्री बनी है। खास बात क्या है इसमें पता है आपको? खास बात यह है कि ये तिहत्तर साल की है, तिहत्तर साल की, तिहत्तर साल की मारियो द्रागी तिहत्तर साल के हैं। कन्फर्म नहीं है कि ये महिला है या पुरुष है, ये तिहत्तर साल के हैं, इटली के नए पीएम है, नाम से पता नहीं चलता मारियो द्रागी पुरुष है क्या महिला। आप सर्च कर सकते हो गूगल पे कि तिहत्तर साल के हैं, इटली के नए पीएम है मारियो द्रागी। सर इटली के बारे में बताओ, इटली के बारे में बताओ, इटली के बारे में बताओ। देखो इटली की की राजधानी क्या है? इटली की राजधानी क्या है सर? वो है रोम, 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 रोम है। एक बार रोम है, इटली की राजधानी है रोम। ठीक है सर, इसके पीएम कौन बने हैं? हमने अब बात ही करी थी, पीएम बने हैं मारियो द्रागी। और इसकी मुद्रा क्या सर? मुद्रा बताओ, मुद्रा बताओ, मुद्रा है यूरो, मुद्रा है यूरो। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ। ठीक है साहब, आप कहो और हम आपकी बात ना माने, ऐसा हो सकता है क्या? देखो हाल ही में किसे टाटा मोटर्स के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? किसे नियुक्त किया है <clears throat> बताओ भाई। इसका ऑप्शन है Mark Llistosella, option B, option B Mark Llistosella इसका आंसर है। ठीक है सर, मार्क लिस्टोसेला है जो टाटा मोटर्स के नए सी और एमडी बने हैं। टाटा मोटर्स के, टाटा मोटर्स के, टाटा मोटर्स के नए एमडी और सीईओ बने हैं। सर, सर इसकी स्थापना कब हुई थी टाटा मोटर्स की? स्थापना तो बताई नहीं आपने, आप धैर्य रखो, हम बता रहे हैं। स्थापना हुई थी 1945 को, 1945 को। सर इसका हेडक्वार्टर तो बंबई में है, सर इसका हेडक्वार्टर तो बंबई में है, हमको सब पता है, बंबई में है। सर जो मार्क मार्क लिस्टो, लिस्टोसेला टाटा मोटर्स के वर्तमान सीईओ हैं, मार्क लिस्टोसेला टाटा मोटर्स के वर्तमान सीईओ गुइटर बेटसेक की जगह लेंगे। किसकी जगह लेंगे ये? गुइटर, नाम भी कितना अजीब है, गुइटर, गुइटर बटसेक, बटसेक की जगह कौन लेंगे? मार्क लिस्टोसेला, जो वर्तमान में टाटा मोटर्स के सीईओ और एमडी बने हैं। कौन बने हैं? मार्क लिस्टोसेला। किसकी जगह ली है? गुइटर बटसेक की। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या बनता है? अगला क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन है हमारे स्क्रीन पर ये रहा। देखो भाई, हाल ही में आईपीएल टीम किंग्स 11 पंजाब ने <clears throat> अपना नाम बदलने का ऐलान किया है, मतलब नाम बदल दिया है। नाम क्या बदला है वो बताओ। वो है Punjab Kings. Option A, option A चिक चिक के कह रहा है कि मैं हूं, मैं हूं पंजाब किंग्स। देखो आप सबको पता है, आप बहुत तेज हो, आप बहुत तेज हो, आप सबको पता है। देखो आईपीएल 2021 से पहले, आईपीएल 2021 से पहले, 2021 से पहले, 2021 से पहले आईपीएल की एक बड़ी, आईपीएल की एक बड़ी टीम किंग्स 11 पंजाब ने अपना नाम चेंज कर दिया और पंजाब किंग्स कर दिया। सर आईपीएल 2021 कब होंगे? सर आईपीएल, आईपीएल 2021 कब होंगे? ये होंगे अप्रैल के महीने में, ये होंगे अप्रैल के महीने में। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, देखो अगला क्वेश्चन ये है, हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में महाराजा सुहेलदेव के स्मारक का शिलान्यास किया है? शिलान्यास किया है सर, इसका आंसर बताओ। इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश 16 फरवरी 2021 को उत्तर प्रदेश के बहराइच में, उत्तर प्रदेश के बहराइच, बहराइच को लिख देता हूं मैं, बहराइच, बहराइच में महाराजा सुहेलदेव के स्मारक और चितौरा झील के विकास, चितौरा झील, चितौरा झील, देखो दोबारा रिपीट कर देता हूं मैं यह बात। उत्तर प्रदेश के बहराइच में महाराजा सुहेलदेव के स्मारक और चित-, चितौरा झील के विकास कार्यों की आधारशिला रखी है। चितौरा झील की आधारशिला रखी है। ठीक है सर, उत्तर प्रदेश के बारे में बताओ, यूपी के बारे में बताओ। देखो यूपी के बारे में, यूपी के बारे में देखो, यूपी सर इसकी राजधानी क्या है? लखनऊ है। लखनऊ आप सबको पता है, लखनऊ है, नवाबों का शहर है। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ है, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। ठीक है सर, आगे बताओ। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन है ये रहा, देखो हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष की अध्यक्ष बनी है? बताओ भाई, इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है, इसका आंसर है प्रीति सिन्हा। ऑप्शन डी चिक चिक के कह रही है कि मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, प्रीति सिन्हा। <clears throat> देखो प्रीति सिन्हा संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष की अध्यक्ष बनी है। सर इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको? सर इंग्लिश में क्या कहते हैं? यूएनसीडीएफ कहते हैं। किसको सर? संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष को हम इंग्लिश में कहते हैं यूएनसीडीएफ। <clears throat> सर इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म बताओ, आपने इसकी फुल फॉर्म नहीं बताई। इसकी फुल फॉर्म है United, United Nations, Nations capital, capital development, development, development. ठीक है सर। सर इसकी स्थापना कब हुई थी? यूएनसीडीपी की स्थापना कब हुई थी? 1966 में, 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। सर इसका हेडक्वार्टर तो हमें पता है न्यू, न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क में है, हमको पता है। ठीक है सर, आगे बताओ सर, इस यूएनसीडीपी का कार्य क्या होता है? यूएनसीडीएफ का कार्य क्या होता है? इसका कार्य क्या होता है? इसका काम कम विकसित देशों को छोटे ऋण प्रदान करना, <clears throat> कम विकसित देशों को छोटे ऋण प्रदान करना। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन बताओ, अगला क्वेश्चन बताओ सर। ठीक है, देखो हाल ही में किसे भारतीय टेलीविजन एकेडमी के बीसवें संस्करण में हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार मिला है? किसको मिला है? वो मिला है एकता कपूर को। एकता कपूर को किसको मिला साहब? एकता कपूर को। टीवी क्वीन कह, कहे जाने वाली, टीवी क्वीन कहे जाने वाली एकता कपूर को भारतीय टेलीविजन एकेडमी के बीसवें संस्करण में हॉल ऑफ फेम का पुरस्कार मिला है। ठीक है सर, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा <clears throat> कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्ति एम राम जॉयस का निधन हुआ। वे थे, वे थे पूर्व राज्यपाल। सर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है? सर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्यों है? देखो हाल ही में बिहार और झारखंड के, बिहार और झारखंड के पूर्व राज्यपाल एम राम जॉयस का निधन हो गया। कितनी उम्र में? 89, नवासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इंपॉर्टेंट क्यों है? आपने पूछा था, इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एम राम जॉयस इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। और एम राम जॉयस पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। ठीक है सर, हमने लिख लिया, कॉपी में लिख लिया। आगे बताओ सर, आगे क्या है? आगे है हाल ही में कौन आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी बने हैं? कौन बने हैं? कौन बने हैं सर? वो बने हैं Chris Morris. Option B, option B चिक चिक के कह रहा है कि मैं बना हूं, मैं बना हूं, क्रिस मॉरिस। ठीक है सर, देखो आईपीएल 2021 की नीलामी में दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस को राजस्थान की रॉयल्स टीम ने सोलह पॉइंट पच्चीस, सोलह पॉइंट दो पाँच सोलह पॉइंट दो पाँच करोड़ रुपए में खरीदा है, करोड़ रुपए में खरीदा है। आईपीएल 2021 की नीलामी में दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस को राजस्थान की रॉयल्स टीम ने 16.25 करोड़ रुपए में खरीदा है। सर दक्षिण अफ्रीका के बारे में बताओ, दक्षिण अफ्रीका के बारे में बताओ, ठीक है। आप कहो और हम आपकी बात ना माने, ऐसा हो सकता है? देखो आप सबको पता है दक्षिण अफ्रीका की ना तीन राजधानियां हैं, तीन राजधानियां हैं। एक है प्रशासनिक, एक है प्रशासनिक, प्रशासनिक, एक है विधायी, एक है विधायी राजधानी और एक है न्यायिक राजधानी, न्यायिक राजधानी, न्यायिक राजधानी। देखो प्रशासनिक राजधानी है प्रिटोरिया, प्रिटोरिया, प्रिटोरिया राजधानी है, ठीक है सर। और विधायी राजधानी है केपटाउन, केपटाउन, ठीक है सर, हमने लिख लिया। सर न्यायिक राजधानी बताओ, वो है ब्लोएम, वो है ब्लोएम, ब्लोएम, ब्लोएम फाउंटेन, फाउंटेन, ब्लोएम फाउंटेन है, ठीक है सर, ये भी लिख लिया। ब्लोएम फाउंटेन है न्यायिक राजधानी, विधायी है केपटाउन, प्रशासनिक है प्रिटोरिया। सर इसके राष्ट्रपति तो बताया नहीं आपने, हम बताने वाले हैं, आप शांति तो रखते नहीं। इसके राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति, इसके राष्ट्रपति हैं Cyril Ramaphosa, Cyril, Cyril Ramaphosa, Ramaphosa. Sir marker change करो, मार्कर चेंज करो, लो कर लिया चेंज। सर इसकी मुद्रा बताओ अब, अब इसकी मुद्रा बताओ। मुद्रा है रेंड, मुद्रा है रेंड, इसकी मुद्रा है रेंड, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है हमारा लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन कहते ही आपके चेहरे पर रौनक आ जाती है, रौनक आ जाती है, ऐसा क्यों, क्यों आती है? देखो लास्ट क्वेश्चन हमारा आज का ये है, पीएम मोदी ने हाल ही में किस राज्य में महाबाहु ब्रह्मपुत्र नामक योजना शुरू की है? वो की असम में। प्रधानमंत्री मोदी ने असम में महाबाहु ब्रह्मपुत्र स्मारक ब्रह्मपुत्र नामक योजना चलाई है। सर असम के बारे में ना छोटी मोटी बातें बताओ, ठीक है, आप कह रहे हो तो हम बता देते हैं। असम की राजधानी है दिसपुर, असम की राजधानी है दिसपुर, दिसपुर। और असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद, सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है सर, सोनोवाल है, सोनोवाल है, सोनोवाल है। और इसके राज्यपाल कौन है सर? राज्यपाल तो बताओ, राज्यपाल तो आप बताते नहीं, देरी से बताते हो और हमसे शांति होती नहीं। जगदीश मुखी, जगदीश मुखी, ठीक है सर, हमने राइट कर लिया। जगदीश मुखी, असम की राजधानी है दिसपुर, मुख्यमंत्री है सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल है जगदीश मुखी, ठीक है सर। आज की क्लास हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगे, लाइक अच्छी लगे तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और HSSC maths with mukesh को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। धन्यवाद।